So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज मैं chitransh dadich, आप लोगों का फ्रेंड एंड कंपेनियन, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आज की इस कक्षा के अंदर। आज हम बात करने वाले हैं लेक्चर टू हमारा होने वाला है The Portrait of a Lady का। तो गाइज लास्ट लेक्चर उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। अगर आपने सच में एंजॉय किया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ उसे Share ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज आज इस लेक्चर में हम लोग वर्ड मीनिंग के साथ और सेंटेंस के मीनिंग के साथ बिल्कुल डीप अंडरस्टैंडिंग से इस लेक्चर को देखने वाले हैं, इस चैप्टर को देखने वाले हैं। तो let's start without any delay, start करते हैं अपने इस चैप्टर को। तो गाइस इस चैप्टर का नाम है, जैसे कि आप सभी को पता है, The Portrait of a Lady, जिसे लिखने वाले हैं khushwant singh। तो khushwant singh ने इस चैप्टर को लिखा है, वो उसके राइटर हैं। तो चैप्टर जहां पर स्टार्ट होता है वहां पर हमें सबसे पहले दादी माँ जो हैं, जो khushwant singh की दादी जी हैं, उनका कैरेक्टर स्केच देखने को मिलेगा कि उनका चरित्र कैसा है, वो दिखने में कैसी है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर दिखाई देती हैं। माय ग्रैंड मदर यानी मेरी दादी माँ, तो हम लोग khushwant singh की जगह अपने आप को रख रहे हैं और वो कैसे अपनी दादी माँ के बारे में बता रहे हैं उसे देख रहे हैं। My grandmother like everybody's grandmother was an old women. तो मेरी दादी माँ बिल्कुल वैसे ही जैसे किसी भी अन्य व्यक्ति की दादी होंगी, वो एक वृद्ध महिला थी। She had been old and wrinkled, वह बहुत ज़्यादा बूढ़ी थी और रिंकल्ड थी। रिंकल्ड मतलब उनके चेहरे पर झुर्रियां पड़ी हुई थी। For the twenty years that I had known her, पिछले बीस सालों से जैसा कि मैं उन्हें जानता था, people said that she had once been young and pretty. तो लोग जो है वो कहते थे कि एक समय वह बहुत ही युवा थी और बहुत ही प्यारी थी। प्रीटी का मतलब क्या होता है? प्यारी या सुंदर थी बहुत ही। And had even had a husband, और बल्कि उनके एक पति भी था, दादाजी। But that was hard to believe, लेकिन जब मैं अपनी दादी को देखता था या बीस सालों से जैसे मैं अपनी दादी को देख रहा था, इस बात पर विश्वास करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। हार्ड टू बिलीव का मतलब किसी चीज़ पर जब विश्वास करना अत्यधिक मुश्किल लगने लगे। जैसे कि कोई विद्यार्थी कहता है कि सर मैं तो बारह बारह पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ाई करता हूँ, तो मेरे मुंह से गलती से निकल जाता है it's really hard to believe, यानी इस बात पर जो विश्वास करने वाली बात है वो थोड़ा सा मुश्किल है किसी भी इंसान के लिए। माय ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट, यानी कि मेरे दादाजी जो हैं उनका चित्र, hung above the mantelpiece. Hung का मतलब होता है हैंग शब्द से बना है हंग, तो हैंग की पास्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है हंग। हंग का मतलब होता है लटकना या टांगना भी कह सकते हो आप बोलचाल की भाषा में।
तो वो लटका हुआ था या टंगा हुआ था अबाउट द मेंटल पीस। अब मेंटल पीस किसे कहा जाता है? अंगीठी वाली जगह होती है। हमारे यहाँ पर सामान्यतः घरों में नहीं दिखाई देती, लेकिन आप बड़े मेंशन्स में जाएंगे, बड़े बंगलोज में जाएंगे तो वहां आपको पुराने ज़माने में दिखाई देगा। तो घर के बीचों बीच जहां पर सभी मेहमान इत्यादि आते हैं, वो जहां बैठते हैं, अतिथि कक्ष जिसे हम कहते हैं, वहां पर एक इस शेप का एक एरिया बनाया जाता है जहां पर सामान्यतः आग लगाने का काम करते हैं। सर्दियों के टाइम में इसमें आग लगाई जाती है ताकि उस एरिया को, उस क्षेत्र को गर्म रखा जा सके, उसे कहा जाता है मेंटल पीस। तो अंगीठी या सर्दी से बचने के लिए आग जलाने के स्थान के ऊपर दीवार का उभरा हुआ या बाहर निकला हुआ भाग, वहां पर उनके दादाजी का एक पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट का मतलब क्या है, एक चित्र जो है वो वहां पर टंगा हुआ था। In the drawing room, drawing room के अंदर, ड्राइंग रूम किसे कहा जाता है, अतिथि कक्ष को कहा जाता है। तो अतिथि कक्ष के अंदर ही वोर अ बिग टर्बन, उन्होंने एक बड़ा सा साफा पहन रखा था, एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, और ढीले ढाले। लूज फिटिंग का मतलब क्या होता है, एक तो टाइट फिटिंग, टाइट फिटिंग मतलब बिल्कुल जितना शरीर है उतना ही लंबा चौड़ा कपड़ा है। लूज फिटिंग का मतलब क्या हो गया, ढीले ढाले से उन्होंने कपड़े पहन रखे थे। His long white beard covered the best part of his chest, तो उनकी लंबी जो दाढ़ी थी और सफेद दाढ़ी जो थी वो कवर कर रही थी, कवर कर रही थी यानी कि ढक रही थी। किसको ढक रही थी, तो बेस्ट पार्ट यानी ऊपरी हिस्सा जो था उनके चेस्ट का, उनकी छाती का। And he looked at least a hundred years old, और वो कम से कम सौ साल के बुजुर्ग लग रहे थे उस तस्वीर में भी, यानी कि जब तस्वीर ली गई थी तब भी वो इतने वृद्ध थे, ठीक है। तो उनकी तस्वीर में वो अत्यधिक वृद्ध या सौ साल बूढ़े लग रहे थे। He did not look sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन। उन्हें देखने पर, जब उनका चित्र देखते थे, जब उनकी पोर्ट्रेट देखते हैं, तब वो ऐसे व्यक्ति प्रतीत नहीं हो रहे बिल्कुल भी कि भाई इनकी कभी कोई पत्नी हो सकती है या इनके कभी बच्चे हो सकते हैं, यानी कि वो उस चित्र में ही इतने वृद्ध दिख रहे हैं। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren, यानी कि वो दिखने में ऐसे लग रहे हैं यार इस आदमी की कोई पत्नी होगी या बच्चे होंगे, ये मानना मुश्किल है। इनको देख के लगता है इनके पास बहुत सारे पोते पोती हो सकते हैं, इनकी वाइफ और बच्चे तो नहीं हो सकते, यानी इतने वृद्ध वो वहां पर दिखाई दे रहे हैं। एज फॉर my grandmother, और अगर मैं अपनी दादी माँ के बारे में बात करूं, बीइंग यंग एंड प्रिटी, कि वो कभी युवा थी, जवान थी और बहुत ही प्यारी थी। द थॉट, ये विचार जो है, वॉज ऑलमोस्ट रिवोल्टिंग। रिवोल्ट करने का मतलब होता है विरोध करना, किसी चीज के प्रति विद्रोह करना, यानी कि जैसी वो दिखाई देती हैं आज, उनको देख करके ये मानना बिल्कुल भी मुश्किल है बिल्कुल भी संभव नहीं है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि भैया ये कभी प्यारी थी और बहुत ही जवान थी, क्योंकि जब से मैं पैदा हुआ हूँ मैंने उन्हें उतना ही बूढ़ा देखा है कि वो और ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती, मतलब लास्ट लिमिट तक बुढ़ापा उन पर दिखाई दे रहा है। तो ये विचार जो था ये बहुत ही रिवोल्टिंग था, बहुत ही विरोधाभास या विरोध प्रकट करने वाला था, अत्यधिक हलचल मचा देने वाला था। She often told us the games she used to play as a child. Often का मतलब या ऑफ्टन का मतलब क्या होता है? अक्सर। वह अक्सर हमें कहानियां बताती थी उन खेलों की, उन गेम्स की जो वो खेला करती थी एज अ चाइल्ड, एक बच्चे के तौर पर। यानी जब वो बहुत छोटी थी तब वो कैसे खेल खेलती थी, कौन-कौन से गेम्स खेलती थी, उनके बारे में हमें बताती थी। दैट सीम्ड क्वाइट अब्सर्ड. और वे जो गेम्स हैं, वे जो जितने भी गेम्स उस समय में खेले जाते थे वो बहुत ही बुरे प्रकार के गेम प्रतीत होते थे। मतलब उनको सुन के ऐसा लगता था कि यार ये कैसे अजीब से गेम है। हाँ, क्या करना है कि भाई एक बॉल बनानी है कपड़े कपड़े से लपेट के, कपड़े पर कपड़ा, कपड़े पर कपड़ा लपेट करके फिर उसको बॉल बनाते हैं और बॉल से एक दूसरे को खींच के मारते हैं। अब इस गेम के बारे में सुन के ऐसा लगता है कि यार कैसा अजीब गेम है एक दूसरे को मारने पीटने का, इस गेम का कोई मतलब ही नहीं बनता, कोई तुक नहीं बनता, ठीक है। तो इस तरह के गेम्स के बारे में वो बताती थी। एंड अनडिग्निफाइड, और बहुत ही असम्मानीय तरीके से। On her part and we treated it like the fables. वो अपने तरीके से ऐसे बताती थी अपना हिस्सा, यानी कि दादी की कहानियों का या उनकी पुरानी यादों का जो हिस्सा हमारे साथ बताती थी, और हम उन सारी बातों को ऐसे मानते थे कि भाई कोई बहुत पुराने ज़माने की लोक कथाएं हैं, जैसे हम रामायण या महाभारत की कथाओं को मानते हैं ना, वैसे ही उनकी कहानियों को भी हम इतनी ही प्राचीन या इतनी ही पुरानी कहानी की तरह देखते थे। ऑफ द प्रॉफिट्स, सिद्ध पुरुषों की कहानियों की तरह। She used to tell us, जो कहानियां वो हमें सुनाया करती थी। She had always been short and fat, वो हमेशा से छोटी थी। शॉर्ट का मतलब क्या है? जिनकी हाइट कम होती है, है ना, यानी कि ऊंचाई में शॉर्ट थी। तो जैसे कोई भी व्यक्ति ऐसा होता है जिसको हम बोल देते हैं कम ऊंचाई वाला, ठिंगना, तो बहुत ही ठिंगनी सी थी, बहुत ही कम ऊंचाई वाली थी। एंड स्लाइटली बेंट, और थोड़ी सी ऐसे आगे की तरफ झुककर चलती थी। बुढ़ापे में लोगों की कमर झुक जाती है ना, तो उस तरीके से थोड़ी सी बेंट होकर के झुकी हुई कमर के साथ वो चलती थी। Her face was criss cross. Criss cross कैसे कहते हैं? जैसे ये सारी की सारी लाइनें हैं, ये कोई भी लाइन किधर से किधर जा रही है कोई पता नहीं चल रहा। तो उनके चेहरे पर इतनी सारी लाइंस बनी हुई थी क्रिस क्रॉस के अंदर, झुर्रियां जो हैं वो लाइंस सी दिखाई देती हैं। क्रिस क्रॉस जो कहीं से भी कहीं की ओर जा रही हो, running from everywhere to everywhere, यानी कहीं से कहीं भी जा रही है, चेहरे पर जो लकीरें बनी हुई हैं वो।
No we were certain she had always been as we had known her. नहीं, हम लोग पूरी तरह से सर्टेन हैं। सर्टेन होने का मतलब क्या होता है? हम अपने मन में पूरी तरह से निश्चित हैं, हम अपने मन में पूरी तरह से श्योर हैं हंड्रेड परसेंट कि वो हमेशा से वैसी ही थी जैसा हम उन्हें जानते थे। नोन का मतलब क्या होता है? जानना। नो का मतलब जानना। तो हमारे द्वारा जैसे जाना जाता था, हम जैसे जानते थे कि भाई दादी ऐसी दिखती हैं, वो वैसी ही दिखती थी। हम इसमें कुछ बड़ा चढ़ाकर नहीं बोल रहे हैं। ओल्ड, बूढ़ी, सो टेरिबली ओल्ड। टेरिबली <laughs> का मतलब होता है भयानक रूप से, भयानक रूप से। तो वह बहुत ही भयानक रूप से बूढ़ी थी, बहुत ही भयानक रूप से वृद्ध थी। That she could not have grown older, कि वह और ज्यादा वृद्ध या और ज्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। And had stayed at the same age for twenty years, और पिछले बीस सालों से वो इसी उम्र में, या जिस तरह की वो दिख रही हैं उसी उम्र वाले पड़ाव में वो पिछले बीस सालों से दिखाई दे रही थी। जैसा मैंने पहले ही बताया था कि भाई बीस साल पहले जितनी बूढ़ी थी आज भी उतनी बूढ़ी है, और अब थोड़ा सा भी स्कोप नहीं बचा है कि और ज्यादा बूढ़ी हो सकती हैं। She could never have been pretty, वो कभी भी प्यारी नहीं थी, मतलब दिखने में बहुत ज्यादा प्रिटी नहीं थी। But she was always beautiful, लेकिन वो बहुत ज्यादा सुंदर थी। She hobbled about the house is in spotless white with one hand resting on her waist. तो वह घर में लंगड़ाकर या लड़खड़ाकर बहुत ही धीरे धीरे चलती थी। अबाउट द हाउस यानी पूरे घर में, in spotless white, in spotless यानी बेदाग सफेद रंग की वो एक साड़ी पहना करती थी। स्पॉटलेस व्हाइट किसके लिए आया है? साड़ी के लिए आया। तो बिल्कुल बेदाग, बिल्कुल साफ सुथरी सफेद रंग की साड़ी वो हमेशा पहने रहती थी। With one hand resting on her waist, और दूसरा हाथ जो है उनकी कमर पे ऐसे रखकर चलती थी जिससे वो बैलेंस कर सके अपने आप को। टू बैलेंस हर स्टूप, अपने झुकाव को बैलेंस करने के लिए। बैलेंस करना तो जानते हैं ना, किसी भी चीज को बैलेंस करते हैं हम लोग, बराबर करते हैं, ठीक है। And the other telling the beads of her rosary, और दूसरा हाथ जो होता था, द अदर किसके लिए कहा गया? हैंड के लिए कहा गया है। तो एक हाथ से तो वो अपनी कमर, एक हाथ तो कमर पे रखती थी, झुक के चलती थी तो कि भाई ठीक चल सकूं, और दूसरे हाथ में उनके हमेशा एक माला होती थी। रोसरी का मतलब क्या होता है? माला कहते हैं हम लोग। ये माला फूलों वाली माला नहीं है, पुष्प वाली माला नहीं है, माला फेरने वाली माला है, जिसमें आपने देखा होगा चंदन की माला आती है, अलग-अलग चीजों की आती है, रुद्राक्ष की माला आती है। तो वैसे ही उनके हाथ में एक माला थी जिसके मोती जो हैं, बीड्स का मतलब क्या है? माला के मोती या माला के दाने, ठीक है।
दाने या मोती, ठीक है, उन्हें वो फेरती रहती थी, उन्हें वो घुमाती रहती थी, ठीक है गाइस। हर सिल्वर लॉक्स, और उनकी सिल्वर लॉक्स का मतलब क्या है? उनके बालों का गुच्छा या उनकी बालों की चोटियां। तो उसको सिल्वर क्यों कहा गया है? क्योंकि वे जो उनके बाल थे वो बिल्कुल कैसे थे? सफेद रंग के थे। कैसे थे उनके बाल? सफेद रंग के बालों की उनकी चोटी बनी हुई थी। वर स्कैटर्ड अनटाइडिली, स्कैटर्ड का मतलब उनके बालों की चोटियां बिखरी हुई रहती थी। स्कैटर्ड का मतलब होता है बिखरना, क्या अर्थ है इसका? बिखरना। तो बिखरी हुई रहती थी अनटाइडली, अनटाइडली मतलब अस्वच्छ तरीके से या बिना सही तरीके से बंधे हुए उनके बाल नहीं थे। ओवर हर पेल, पेल का मतलब बिल्कुल नीरस सा, उदास सा, पीला पड़ा हुआ चेहरा। पकड़, पकड़ का मतलब क्या होता है? झुर्रियों वाला फेस यानी कि चेहरा। तो उनका चेहरा बिल्कुल कैसा था? पेल था एंड पकड़ था, यानी कि बिल्कुल पीला सा पड़ा हुआ, बिल्कुल बेजान सा दिखने वाला और झुर्रीदार उनका चेहरा था। And her lips constantly moved in inaudible prayers, और उनके लिप्स जो हैं वो कॉन्स्टेंटली, अब कॉन्स्टेंटली का मतलब होता है लगातार, आप इसके लिए एक और वर्ड लिख सकते हैं चाहे तो कॉन्टिन्यूसली, ठीक है, लेकिन कॉन्टिन्यूसली थोड़ा सा वैसा लगता है इनफॉर्मल सा, थोड़ा अच्छा शब्द है कॉन्स्टेंटली। तो अगर चूज करना हो कि कॉन्स्टेंटली लिखें कि कॉन्टिन्यूसली लिखें, हमेशा कॉन्स्टेंटली लिखिए, वो हमेशा अच्छा लगेगा, ठीक है। मूव्ड इन इनऑडिबल, इनऑडिबल का मतलब है जिसे सुना ना जा सके, जिसे सुन ना सके। ऐसी प्रार्थनाओं में उनके होठ लगातार कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बोलते रहते थे। और क्या बोलते रहते थे? तो उनके होठ हमेशा प्रेयर्स करते रहते थे, प्रार्थना करते रहते थे। यस she was beautiful, हाँ वह सुंदर थी। कैसी थी दिखने में दादी? बहुत ही सुंदर। कितनी सुंदर? She was like the winters landscape. ये देखो ये आपके सामने आया है विंटर का लैंडस्केप, कितना सुंदर लग रहा है। मैं पीछे हट जाता हूं, लग रहा है क्या सुंदर? एक बार बताना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, लाइव चैट में मत करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए सुंदर लग रहा है, अच्छा लग रहा है आप लोगों को देख के, है मन प्रसन्न हुआ थोड़ा सा। तो वो बहुत ही सुंदर थी, जैसे विंटर, विंटर का यानी सर्दियों के समय का लैंडस्केप यानी कि भूदृश्य, भूमि का जो दृश्य होता है ना जहां पर बर्फ होती है वहां पर बहुत ही सुंदर लगता है प्राकृतिक दृश्य, भूदृश्य। इन द माउंटेन्स, पहाड़ों में, ठीक है, तो पहाड़ों का जो भूदृश्य होता है सर्दी के समय में, वैसी ही वो बहुत ही सुंदर थी। An expanse of pure white serenity breathing peace and contentment, एक फैलाव यानी उनके चेहरे का जो भाव था ऐसा लगता था कि उनके चेहरे पर क्या फैला हुआ है, प्योर वाइट सेरेनिटी उनके चेहरे पर, यानी कि बिल्कुल शुद्धतम और सफेद पवित्रता या शांति उनके चेहरे पर फैली हुई है। ब्रीदिंग पीस, जो बहुत ही शांत भाव से सांस ले रही है। एंड कंटेंटमेंट, कंटेंटमेंट का मतलब होता है संतोष करना। संतोष बहुत सारे विद्यार्थी जानते ही नहीं है, संतोष करना किसे कहते हैं। संतुष्टि शब्द आपने सुना होगा, बस वही संतोष करना है। संतुष्टि का मतलब होता है कि जीवन में जो कुछ जैसा है, जितना है, सब बढ़िया है। हमारे मन में किसी प्रकार का लोभ नहीं है, लालच नहीं है कि ये और बेहतर करना है, इसको और बढ़िया करना है। संतुष्ट हैं हम लोग, हमारे जीवन में जो कुछ भी है उससे हम लोग पूरी तरीके से संतुष्ट हैं, ऐसे ही वो दिखाई देती थी। My grandmother and I were good friends, मेरी दादी माँ और मैं, हम बहुत ही अच्छे दोस्त थे। My parents left me with her, मेरे माता पिता मुझे उनके साथ छोड़कर चले गए थे। When they went to live in the city, जब वे शहर में रहने के लिए गए थे। एंड we were constantly, वापस आ गया, निरंतर, लगातार, तो हम लोग लगातार टुगेदर, साथ में थे। यानी कि जब मेरे माता पिता शहर में रह रहे थे उस समय लगातार या कॉन्स्टेंटली मैं अपनी दादी के साथ ही रह रहा था। She used to wake me up in the morning, यानी कि अब हम जब साथ में रह रहे हैं, यानी मैं अपनी दादी के साथ रह रहा हूं, तो यहां पर अब हमारे ऑथर जो हैं khushwant singh, वो हमें बता रहे हैं कि गांव में अपनी दादी के साथ वो किस तरह की लाइफ जिया करते थे या कैसा उनका जीवन था गांव का। तो गांव का जीवन, भाई देखो हमारे यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं जो गांव से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो गाइज आप बताना कि आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जिनका बचपन कुछ कुछ ऐसा रहा है, मतलब एग्जैक्टली तो नहीं रहा होगा क्योंकि khushwant singh के समय में जो गांव थे उन गांवों की स्थिति अलग थी, उन गांवों की दशा अलग थी। आप लोगों की अगर मैं बात करूं कि भाई छः सात साल आठ साल पहले गांव की दशा कैसी थी, तो डेफिनेटली वो दशा थोड़ी सी अलग थी। तो आप में से जो जो लोग khushwant singh से जुड़ पा रहे हैं, इस चैप्टर से जुड़ पा रहे हैं कि हाँ सर हमारा बचपन भी लगभग या कुछ थोड़ा बहुत ऐसा ही था, अगर कुछ भी ऐसा था तो प्लीज़ मेरे साथ Share ज़रूर कीजिएगा कि आपका कैसा था बचपन, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मेरे को। तो she used to wake me up in the morning, वो सुबह सुबह मुझे उठाती थी, ऐसे नहीं उठाती थी, सोया हुआ रहता था तो जगाती थी। वेक मी अप का मतलब क्या होता है? जगाना। तो वेक अप का मतलब हो गया जगाना और मी यानी मुझे, तो वह सुबह सुबह मुझे जगाती थी। इन द मॉर्निंग, सुबह के समय, get me ready for school, मुझे तैयार करती थी स्कूल के लिए। She said her morning prayer in monotonous sing song. Monotonous का मतलब होता है बिना सोचे समझे, बिना कुछ कहे, बस अपने जो भी भजन है उनको गाते रहना, उनको बार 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 बोलते रहना। तो वह उनकी प्रातःकालीन प्रार्थना है, यानी सुबह की जो प्रेयर्स होती हैं उन्हें एक नीरस भाव से बस लगातार बोलती रहती थी, बोलती रहती थी, बोलती रहती थी, सिंग सॉन्ग वाले तरीके से, यानी उन्हें गाती रहती थी। While she bathed and dressed me in The hope that I would listen and get to know it by heart. तो जब वो मुझे बाथेड यानी कि मुझे नहलाती थी, ड्रेस्ड मी मुझे कपड़े पहनाती थी, इन द होप इस उम्मीद में वो मेरे सामने उन भजनों को, उन, अ, प्रार्थनाओं को गाती रहती थी, दैट आई वुड लिसन कि मैं इन्हें ध्यान से सुनता हूं, एंड गेट टू नो और मैं जान जाऊंगा, it by heart. By heart करना किसी भी चीज को याद करना, यानी कि वो मेरे सामने ये प्रार्थनाएं गाती रहेंगी, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं पलने दिन, कभी ना कभी तो मुझे भी वो सारी प्रार्थनाएं याद हो जाएंगी। आई लिसन्ड, मैं सुनता था, because I loved her voice, क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ बहुत पसंद थी, मैं उनकी आवाज़ से बहुत प्यार करता था। But never bothered to learn it, लेकिन जो प्रार्थनाएं वो गाती थी, बॉदर्ड का मतलब होता है चिंता करना या परेशान होना। तो मैं कभी भी परेशान नहीं हुआ कि मैं ये सारी की सारी प्रार्थनाएं जो है वो याद कर लूं। लर्न कर लूं का मतलब क्या है? याद करना। तो भैया मैं इन्हें याद करने की कभी भी चिंता नहीं करता था, परवाह नहीं करता था कि भाई मुझे याद होंगी या नहीं होंगी। मेरा तो ये था भाई दादी की आवाज़ बड़ी अच्छी लगती है भैया, बहुत बढ़िया भजन गाती रहती है सुबह सुबह, तो अच्छा लगता है बस केवल। दादी ये सोच रही है कि कभी ना कभी याद हो जाएगी तो इसको भी जीवन में काम आएंगी कि सुबह सुबह रोज नहाते धोते कपड़े पहनते समय इन प्रार्थनाओं को, इन भजनों को करता रहेगा तो परमपिता की कृपा बनी रहेगी। लेकिन बच्चे तो क्या हैं, आजकल नए ज़माने के जो गीत हैं, गाने हैं, वो बजा करके और सुबह सुबह स्कूल के लिए रेडी होना शुरू करते हैं। उन्हें नहीं पता था कि ये भी ऐसा हो जाएगा बाद में, है ना। Then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की, वुडन मतलब लकड़ी से बनी हुई एक स्लेट लेकर के आती थी। फेच का मतलब होता है लाना, ठीक है। तो वह मेरे लिए एक लकड़ी की स्लेट लाती थी, which she had already washed, जिन्हें वो पहले ही धो चुकी थी, and plastered with yellow chalk, और उन्होंने उसे पोत दिया था। पोतना समझते हो, प्लास्टर करना, पोतना, ठीक है। पोत दिया था येलो चौक से, यानी कि येलो कलर का जो एक मिट्टी आती है, पीली मिट्टी टाइप की, उससे। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि पहले के समय में, अ, जो अपने स्लेट और ये सारी चीज़ें होती थी वो कैसी होती थी उस ज़माने में, ओल्ड एज में। नॉर्मली एक लकड़ी की तख्ती होती थी और पीली मिट्टी का एक लेप उस पर लगा दिया जाता था। उसके बाद उसे सूखने के लिए रख दिया जाता था। उसके बाद इंक पॉट होते थे, है ना, क्या बोलते हैं हम लोग, दवात होती थी जिसके अंदर स्याही होती थी, इंक होती थी, और पेन होते थे। तो पेन को उस इंक पॉट में डिप करो और जब आप उस पर लिखोगे ना तो पीली मिट्टी पर सब कुछ लिखने में आ जाता था। फिर आप जब घर जाओगे तो उसको धो दो, पूरा वॉश कर दो पानी से, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो वो सारी मिट्टी इंक सब हट जाएगी और वापस उस पर एक पीली मिट्टी का लेप लगा करके छोड़ दिया जाता था और सूखने के लिए रख दिया जाता था। इस तरीके से स्लेट पहले काम करती थी। इस तरह की स्लेट्स जो है बाद में आई थी।
अ टाइनी अर्दन इंकपॉट, और साथ में एक टाइनी, टाइनी का मतलब होता है छोटा सा, छोटा सा, अर्दन का मतलब मिट्टी का बना हुआ इंकपॉट, यानी कि एक दवात जिसमें छोटा सा एक कटोरी जैसा मान लो या छोटा सा एक लोटे जैसा मान लो, जिसमें इंक भरी जाती थी, एंड अ रेड पेन, और एक लाल pen. Tie them all in a bundle, उन्हें सबको एक बंडल की तरह बांध करके, and hand it to me, और वो मुझे सौंप देती थी। After a breakfast of a thick stale chapati with a little butter and sugar spread on it. Breakfast में वो मुझे एक मोटी सी, बिल्कुल बेस्वाद सी, पुरानी लगने वाली, ठंडी लगने वाली चपाती देती थी, रोटी देती थी, जिस पर थोड़ा सा बटर, अब बटर वटर तो नहीं होता था, मैं साफ बताऊं, ये बटर वो वाला बटर नहीं है, ये अपना देसी बटर है, इंडियन बटर, घी <laughs> ठीक है, कोई बटर वटर नहीं है। अब आज अब लोग बटर और घी और चीज़ इन सबको अलग अलग समझने लगे हैं। जब यशवंत सिंह छोटे थे और गांव में रहते थे, वहाँ कोई बटर नहीं था, वहाँ घी होती थी या फिर मक्खन होता था, ठीक है, जो कि बिलोने से निकाला जाता था। शुगर स्प्रेड ऑन इट, उस पर शक्कर फैलाई जाती थी, ठीक है। तो आप लोगों का पता नहीं, मैंने अपने बचपन में ये ब्रेकफास्ट बहुत किया है। रोटी रात की बची हुई, ठीक है, सुबह कौन बनावे जल्दी, रात की बची हुई रोटी, उसके ऊपर उसको हल्का सा गर्म कर दिया, उसके ऊपर घी डाल दिया, उस पर शक्कर थोड़ी सी बुरक दी, उसके बाद एक ग्लास दूध या चाय एक कप, और आपको उसको रोल करके दे दिया जाता था। अ, बहुत ही गलत शब्द है, बहुत ही बुरा शब्द है, लेकिन यहाँ पर छोटे बच्चे उनको कहते थे बीड़ी बना के खा लो। <laughs> मतलब बीड़ी बनाने का मतलब उसको रोल कर लो, है ना, जैसे अपन अभी रोल्स खाते हैं वैसे ही रोल, उसको गोल करके चाय पीते जाओ, उसे खाते जाओ, चाय पीते जाओ, खाते जाओ, और साथ साथ में देखते जाओ स्कूल का टाइम हो रहा है, तीन मिनट बचे, दो मिनट बचे, एक मिनट, अरे छोड़ो छोड़ो छोड़ो, चलो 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 स्कूल का टाइम हो गया। तो यही चीज़ उनके साथ भी होती थी, बटर शुगर स्प्रेड करके, और वो उस रोटी को खा लेते थे नाश्ते के तौर पर, ठीक है guys. Next time we went to school, हम स्कूल जाते थे। She carried several slate settle chapatis, वो कई सारी, सेवरल का मतलब होता है अनेक या अनेकों भी कह सकते हैं, अनेकों चपातीज जो अपने साथ में लेके जाती थी फॉर द विलेज डॉग्स, गांव के बच्चों, गांव के डॉग्स जो हैं, कुत्ते जो हैं गांव में रहने वाले, उनके लिए, ठीक है guys. My grandmother always went to school with me, मेरी दादी माँ हमेशा मेरे साथ ही स्कूल जाती थी, because the school was attached, क्योंकि मेरा जो स्कूल था वो बिल्कुल जुड़ा हुआ था या लगा हुआ था किससे, टेम्पल से, यानी कि टेम्पल है और टेम्पल के पास में ही स्कूल है, तो भैया वो उसको स्कूल छोड़ देती थी, खुद टेम्पल चली जाती थी, मंदिर चली जाती थी। द प्रीस्ट टॉट अस, और वहां जो प्रीस्ट होते थे, वहां जो पंडित जी होते थे, वो हमें पढ़ाते थे द अल्फाबेट। अल्फाबेट किसे कहा जाता है, तो हिंदी में हम कहते हैं वर्णमाला पढ़ाते थे।
क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म, है ना, ये सारी की सारी क्या है, ये पूरी वर्णमाला है। तो हिंदी की इस तरह से वो हमें वर्णमाला पढ़ाते थे। एंड द मॉर्निंग प्रेयर, और प्रातः काल में की जाने वाली प्रार्थना हमें बताते थे, हमें पढ़ाते थे। While the children sat in rows, जब बच्चे कतार बना करके, अब ये देखो ना ये सारे बच्चे क्या है, कतार बना करके एक बिल्कुल सीधी लाइन बना करके बैठे हुए हैं, बैठे होते थे। Either side of the veranda, either side मतलब बरामदे के दोनों तरफ, इस तरफ भी और इस तरफ भी। Either side of the veranda singing the alphabet, वर्णमाला को गाते रहते थे। वही यूनिसन में, यूनिसन वर्ड आया था ना पहले, एक सुर में सारे एक साथ गाते रहते थे। और द प्रेयर इन कोरस, या फिर सामूहिक रूप से जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के प्रार्थनाएं गाते थे। सुबह आप लोग भी गाते होंगे ना, हाथ स्कूल में हाथ जोड़ के खड़े होकर के गाते हो प्रार्थनाएं। मॉर्निंग प्रेयर किस किस के कौन कौन सी होती है, लिख के बताना मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स में, आपके स्कूल में कौन सी प्रार्थना होती है। मेरे स्कूल में इतनी शक्ति हमें देना दाता होती थी। <laughs> ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल में था मैं, तो वहाँ यही प्रार्थना होती थी हमारी। My grandmother sat inside reading the scriptures, और मेरी दादी माँ मंदिर में जाके बैठती थी, वहां बैठ करके स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी, यानी कि धार्मिक ग्रंथ, धर्म ग्रंथों को पढ़ती थी। तो जब हम घर से निकलते थे तो दादी मेरे साथ आती थी, और मंदिर और स्कूल पास-पास में थे तो वो मुझे स्कूल छोड़ देती थी, जहां मैं अल्फ़ाबेट्स और प्रेयर्स गाता था मॉर्निंग की, और दादी जो है खुद मंदिर चली जाती थी स्क्रिप्चर्स यानी कि धार्मिक ग्रंथ, महाभारत, भगवत गीता, पुराण इत्यादि पढ़ने के लिए। When we had both finished, जब हम दोनों अपने अपने काम से फ्री हो जाते, जब मेरी कक्षा समाप्त हो जाती और उनकी पूजा समाप्त हो जाती, we would walk back together, तो हम चलकर वापस साथ में घर आ जाते। This time the village dogs would meet us, और इसी समय विलेज के जो डॉग्स हैं, जो कुत्ते हैं, वो हमसे मिलते थे। एट द टेम्पल डोर, मंदिर के दरवाजे पर ही वो डॉग्स हमें मिल जाते थे। They followed us to our home, वे हमारे घर तक हमारे पीछे पीछे आते थे। फॉलो करना मतलब पीछा करना, तो वे पीछा करते हुए हमारे घर तक आते थे, ग्रोलिंग, गुर्राते हुए, and fighting with each other, और एक दूसरे से लड़ते हुए। फॉर द चपातीज, उन चपातियों के लिए वी थ्रू टू देम, जो चपातियां हम उनके खाने के लिए उनकी तरफ फेंकते थे। अब तो खैर बहुत सारे लोग जो है इस बात का विरोध करते हैं कि भैया ऐसे डॉग्स को अगर आपको कुछ खाने को देना है तो आप ऐसे फेंक के मत दो, किसी एक जगह पर, साफ सुथरी जगह पर रख दो ताकि वो आराम से प्रेम से खा ले, है ना। कहीं ना कहीं मुझे ये बात सही भी लगती है, अच्छी भी लगती है, लेकिन पुराने समय में जो चीज़ें थी बस हम देख रहे हैं कि हम उन्हीं में ज़्यादा अच्छे से और सुधार कर सकते हैं। जो अच्छा हो रहा था उसे छोड़ना तो है नहीं ना। अगर कोई चीज़ पुराने ज़माने में अच्छी हो रही थी तो वो तो हमें अडॉप्ट करनी है, लेकिन उसमें हम बेहतर क्या कर सकते हैं ये देखते हुए हम उसे अडॉप्ट कर सकते हैं। तो आपको भी अगर कभी लगे तो साइड में कहीं पर रख दीजिए, पत्थर वगैरह पे भी रख देंगे तो काम हो जाएगा। कुछ साफ सुथरी जगह पर रख दीजिए ताकि जो भी गाय को आप रोटी देते हैं या डॉग को आप रोटी देते हैं तो वो आराम से खा सके। गाय को रोटी देने का मज़ा एक ही चीज़ में है भाई, मैं आप चाहे कुछ भी करके देख लेना, अपने हाथ से, मतलब अपने हाथ से सीधा उनके मुंह में ही खिलाना होता है, क्योंकि उनको डॉग जितना टाइम नहीं लगता रोटी खाने में। एक सेकंड में ये जीभ बाहर आई, इस पे रोटी रखी है, गई गायब। <laughs> एक सेकंड में गायब रोटी, <laughs> पता ही नहीं पड़ता कहाँ गई। When my parents were comfortably settled in the city, जब मेरे माता पिता बहुत ही कंफर्ट के साथ, कंफर्ट के साथ मतलब बहुत ही सहजता के साथ, बहुत ही आनंद के साथ, जब वो सेटल्ड हो गए थे, यानी कि वहां पर स्थित हो गए शहर में, दे सेंट फॉर। अब देखो सेंट के साथ अगर फॉर लगता है तो इसका मतलब होता है बुलावा, यानी उन्होंने हमारा, हमें बुलावा भेजा, उन्होंने हमें बुला लिया। That was a turning point in our friendship. और बस यहीं से हम दोनों के जीवन में एक टर्निंग पॉइंट आया। क्या टर्निंग पॉइंट आया है, कैसा टर्निंग पॉइंट है, देखेंगे उसे, है ना। लेकिन फर्स्ट लेक्चर में तो आपको पता चल ही गया होगा किस तरह का टर्निंग पॉइंट आने वाला है। मतलब एक बहुत ही, जब भी चैप्टर हर बार मैं कहीं भी किसी भी कक्षा में पढ़ूं, जब भी चैप्टर यहाँ पहुंचता है तो हमेशा जो अच्छी यादें हैं जो अब तक हम जी रहे थे khushwant singh की, वो कहीं ना कहीं खुशी जितनी ज़्यादा होती है किसी के साथ रहने से, दुख भी उतना ही गहरा होता है जब उनसे साथ छूटता है। तो वही चीज़ अब यहाँ पर हम लोग भी महसूस कर पा रहे होंगे कि अब आगे क्या होने वाला है हमें पता भी है, लेकिन जिन्हें नहीं पता उनके लिए अच्छा है, जिन्हें पता है उनके मन में एक दुख या पीड़ा का भाव थोड़ा सा उत्पन्न हो ही गया होगा। That was a turning point in our friendship. हमारी दोस्ती में ये एक मोड़ आने वाला था। टर्निंग पॉइंट का मतलब क्या है, महत्वपूर्ण मोड़ आने वाला था। ऑल दो जबकि we share the same room, यानी अब हम शहर में जाकर रहने लगे, हमारे शहर के मकान में हम एक ही रूम में रहते थे। शेयर का मतलब होता है हम एक ही कमरा साझा करते थे, बांटते थे, एक ही कमरे में साथ में रहते थे। My grandmother no longer came to school with me, लेकिन अब मेरी दादी माँ मेरे साथ स्कूल नहीं आती थी। I use to go to an English school in a motor bus, तो मैं वहां पर एक अंग्रेजी माध्यम के विद्यालय में जाता था एक मोटर बस के अंदर, इस तरह की जो स्कूल बस होती है उसमें मेरा वहां पर जाना होता था।
तो गाइज ये हमारा सेकंड लेक्चर है जिसमें हमने फर्स्ट पार्ट को देखा, वर्ड मीनिंग के साथ भी देखा, सेंटेंस मीनिंग के साथ भी देखा, आगे का भी हम लोग देखेंगे। और अब देखेंगे कि कैसा ये एक टर्निंग पॉइंट आया है, कैसा मोड़ आया है इनके जीवन में, और क्या ऐसे मोड़ अक्सर हम लोगों के जीवन में आते हैं या नहीं आते। इस तरह के मोड़ हमें किस तरह का इंसान बना देते हैं, हमारी वास्तविक जो मूल प्रवृत्ति है उससे हम कितना बदल जाते हैं, कितनी चीज़ें हमारे लाइफ में चेंज हो जाती हैं। और उस चेंज से कई बार अच्छा तो बहुत होता है, लेकिन हमारी असहजता बढ़ती रहती है। तो कहते हैं ना, अगर कहीं पहुंचना है तो कहीं से निकलना भी पड़ेगा। तो यशवंत सिंह को अगर बड़ा होना है, अगर उनको बाहर पढ़ने जाना है, तो निश्चित तौर पर उन्हें अपने जीवन में कुछ चीज़ों को छोड़ना भी पड़ेगा। तो देखते हैं अगले पार्ट के अंदर कि हमें और क्या-क्या देखने को यहाँ पर मिलेगा। Till that take care of yourself, bye bye. और शेयर कीजिएगा अपना एक्सपीरियंस, कैसा लगा आज का लेक्चर आपको। Thank you, bye, see you soon.